राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों हिंदू मान्यताओं के अनुसार Karva Chauth का व्रत काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला उपवास रखती हैं और जो है चंद्रदेव की पूजा आराधना करती हैं। दोस्तों इस साल का यह शुभ दिन जो है चौबीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस रविवार के दिन को रखा जाएगा। पाँच साल पाँच साल बाद फिर से दोस्तों इस Karva Chauth पर शुभ योग बन रहा है और इस बार व्रत जो है, इस बार का व्रत जो है दोस्तों दिन रोहिणी नक्षत्र में पूजन होगा। इसके अलावा इस साल करवा चौथ वाले दिन एक खास बात और है कि ये रविवार के दिन को है। इस वजह से सूर्यदेव की कृपा प्राप्त सूर्यदेव की भी कृपा महिलाओं पर बनी रहेगी। Karva Chauth का व्रत को कठिन व्रत माना जाता है क्योंकि ये व्रत काफ़ी विधि विधान से पूरा किया जाता है। इसके अलावा व्रत के दौरान कुछ सावधानी भी बरतनी चाहिए। आज हम आपको दोस्तों ऐसे आ, काम बताने जा रहे हैं जिन्हें आपको व्रत के दौरान नहीं करने चाहिए। नहीं तो दोस्तों अगर आप जाने अनजाने में भी ये काम घर की महिलाएं कर देती हैं तो आपके जीवन में बहुत ही अधिक संकट परेशानियां आ सकती हैं। तो भूल से भी नहीं करें दोस्तों आपको इन सभी का काम। आइए जानते हैं कि आपको विस्तार से बताते हैं कि आपको किन कामों को जो है आज के दिन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहला है कि हिंदू धर्म में किसी भी शुभ कार्य के दौरान काला कपड़ा पहनने की मनाही होती है। जी हाँ दोस्तों, ये अशुभता का प्रतीक माना जाता है। कहते हैं कि आज करवा चौथ के दिन मंगलसूत्र के अलावा काले दाने मंगलसूत्र के काले दाने के अलावा इस दिन किसी भी काले रंग का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। दोस्तों मान्यता है कि सुहागिनों को आज के दिन सफ़ेद वस्त्र भी धारण नहीं करने चाहिए। सफ़ेद रंग सौम्यता और शांति का प्रतीक माना जाता है, लेकिन सुहाग के लिए रखे जाने वाले करवा चौथ व्रत में सफ़ेद रंग की मनाही होती है। यानी दोस्तों सफ़ेद रंग की आज के दिन जो सफ़ेद रंग का कपड़ा घर की महिलाओं को भूल से भी नहीं पहनना चाहिए क्योंकि सफ़ेद रंग का कपड़ा जो है दोस्तों विधवा कपड़ा बताया जाता है। तो ऐसे में आप आज के दिन सफ़ेद रंग के कपड़े भी जो है न पहने। और अगली जो चीज़ है दोस्तों वह जो काम है कि करवा चौथ के दिन सुहागिन स्त्रियों को भूरा रंग का कपड़ा भी पहनने से बचना चाहिए क्योंकि भूरा रंग जो है दोस्तों राहु केतु का प्रतिनिधित्व करता है। अगर आप भूरे रंग का कपड़ा आज के दिन पहनते हैं तो आपको जो है शनि की साढ़े सात या फिर शनि की ढैया आपको परेशान कर सकती है। तो इस दिन जो है आपको ये काम भी नहीं करना चाहिए। और करवा चौथ के दिन कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि इसमें दोस्तों आपको किस इस इस दिन जो है दूध, दही, चावल या उजला वस्त्र का दान नहीं करना चाहिए। यानी जो भी सफ़ेद रंग का जो भी वस्तु होती है उसका दान आपको नहीं करना चाहिए।
वैसे तो प्रतिदिन अपने से बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए, लेकिन Karva Chauth के दिन विशेष रूप से बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए। इससे पति की आयु लंबी होती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें कि आज अपने से बड़े या फिर छोटों को, अपने से बड़े या छोटे जो भी हैं उनको कड़े कड़वे शब्द जो आपको भूल कर भी नहीं बोलने चाहिए। कड़वे शब्द बोलने से आपकी जो है पति की उम्र जो है कम हो सकती है, इस बात का भी ध्यान रखें। Karva Chauth के दिन कभी गलत से भी अपने पति के अलावा किसी अन्य पुरुष के बारे में किसी तरह का ख्याल मन में नहीं लाना चाहिए। साथ ही किसी अन्य सुहागिन स्त्री को भी भरा बुला या फिर शाप देने की गलती नहीं करें। Karva Chauth के दिन सुहाग की वस्तुएं जैसे चूड़ी, बिंदी और सिंदूर को भूल कर भी कूड़ेदान में नहीं फेंकना चाहिए। साथ ही अगर सुहाग की ऐसी वस्तुएं पहनते समय टूट भी जाए तो उसे नदी तालाब में डाल दें। ऐसा करने से आपकी सुहाग की लंबी उम्र की कामना करें। और अगला जो है दोस्तों कि Karva Chauth के दिन सिलाई कढ़ाई और कटाई ना करें। साथ ही इन सभी कामों के लिए कैंची का प्रयोग भी ना करें। Karva Chauth का व्रत रखने वाली महिलाओं को इस दिन समय बिताने के लिए ताश के पत्ते खेलना, चुगली करना, सोना जैसे काम नहीं करना चाहिए। लेकिन इस दिन सतियों की कथा, पौराणिक कथा सुननी और पढ़नी चाहिए। साथ ही भजन कीर्तन भी करना चाहिए। ऐसा करने से Karva महारानी की कृपा प्राप्त होती है और पति की उम्र लंबी होती है। Karva Chauth के दिन भूल कर भी मांस, मछली, अंडा और मुर्गा आदि तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए। ध्यान रखें, इस नियम का पालन केवल व्रती महिलाओं को ही नहीं बल्कि उसके पतियों को भी करना चाहिए। मान्यता है कि अगर इस नियम का पालन नहीं किया जाए तो व्रत करना व्यर्थ हो जाता है और Karva महारानी व्रती पर प्रसन्न नहीं होती हैं, बल्कि आपको जो है Karva माता रानी का जो है क्रोध भी झेलना पड़ सकता है। तो दोस्तों इन सभी बातों का ध्यान में आप जरूर रखें। जो भी ये गलतियां हैं आपको भूल से भी आज Karva Chauth के दिन इन गलतियों को नहीं करना चाहिए। अगर जाने अनजाने में आप गलतियां करते हैं तो आपको व्रत का पूर्ण फल नहीं मिल पाता है और आप जीवन में कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। तो भूल से भी आज के दिन किसी भी प्रकार की ये गलतियां ना करें ताकि आपको जी जो Karva Chauth का व्रत रख रहे हैं उसका आपको पूर्ण फल प्राप्त हो।